नमस्कार दोस्तों, तो भाई आज मैं आपको ये डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगी। इस डिज़ाइन को आप किसी भी स्वेटर में बना सकते हैं, shawl, muffler, ladies sweater, gents sweater, बच्चों के स्वेटर। अब देखिए कितना सुंदर डिज़ाइन है। ये सीधी साइड से ऐसे दिखता है और उल्टी साइड से ऐसे दिखता है, तो दोनों तरफ से बहुत सुंदर दिखने वाला डिज़ाइन है। आप ये किसी भी स्वेटर में डाल के आप बना सकते हैं। अब मैं आपको ये बताऊंगी कि कितने कितने फंदे इसके लिए मैंने डाले हैं। अब देखिए इसके लिए हमें फंदे डालने होते हैं पाँच, पाँच और पाँच फंदे डालने के बाद दो फंदे एक्स्ट्रा ले लें एच एच स्टिच वाले, तो उससे बिल्कुल सही बैठेगा। तो देखिए कैसे बनेगा, इसी में मैं आगे आपको बनाना बताऊंगी। देखिए इस डिज़ाइन को जैसे हम बनाएंगे आप मेरे साथ साथ शुरू कर सकते हैं। पहला फंदा हम ऐसे उतार लेंगे और चार फंदे उल्टे बनाएंगे। पहला फंदा बनाने के बाद चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे और फिर धागा पीछे करेंगे और जो ये सीधा फंदा बनाएंगे ये हम एक नीचे से बनाएंगे इस तरीके से। अब हमें इसी को रिपीट करते हुए जाना है। एक सीधा चार उल्टे, और जो सीधा बनाएंगे तो वो नीचे से बनाएंगे। तो ये पूरी सिलाई बना के यहाँ पहुँच के फिर बताती हूँ मैं आपको। अब देखिए लास्ट में बनाते हुए इसी तरीके से हम चार फंदे बना लेंगे सीधा बनाने के बाद, और धागा पीछे करके एच स्टिच बना लेंगे। अब देखिए उल्टी सिलाई और दूसरी सिलाई, दूसरी सिलाई में हमें पहला फंदा हम ऐसे उतार लेंगे और धागा पीछे करके हमें चारों फंदे सीधे बनाने हैं जो हमने उल्टे बनाए थे उस तरफ, और फिर धागा आगे करेंगे। ये एच के बाद हमें चार फंदे सीधे बनाने हैं, फिर एक उल्टा और चार सीधे। ये जो दूसरी सिलाई होगी इसमें एक उल्टा और चार सीधे, ऐसे ही बनाते हुए हमें पूरी सिलाई बना लेनी है। अब देखिए लास्ट तक हम इसी तरीके से एक उल्टा और चार सीधे बनाते हुए सिलाई को कंप्लीट करेंगे दूसरी सिलाई को। अब हमारी दो सिलाई कंप्लीट हो गई है डिजाइन शुरू करने के बाद। जो फंदा हमने सीधा बनाया था वो उधर उल्टा, और जो इधर उल्टे बनाए थे उधर चार फंदे हमने सीधे बनाए हैं। अब देखिए डिजाइन की तीसरी सिलाई, पहला फंदा उतार के धागा पीछे करेंगे और नहीं धागा हम अपनी तरफ ही रखेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे ऐसे, और दो फंदे बनाएंगे सीधे।
फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा। अब जो चार फंदे उल्टे थे ना, उसमें हमने बीच के जो दो फंदे हैं वो सीधे बनाए हैं, एक ये वाला फंदा और एक ये वाला हमने उल्टा बनाया है। और जो सीधा फंदा है ये ये वाला नीचे से ही बनेगा। सीधी सिलाई में ये एक फंदा नीचे से बनेगा, जिससे कि ये किनारी जो है हमारी बिल्कुल सही आ जाएगी। अब हमें इसी तरीके से ये सिलाई कंप्लीट करनी है। ये जो चार फंदे उल्टे हैं इनमें से एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, दो फंदे बनाएंगे सीधे बीच वाले, और फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा इस तरीके से, एक उल्टा, दो सीधे, एक उल्टा, और ये जो सीधा फंदा चलेगा ऊपर तक, एक नीचे से। तो ये तीसरी सिलाई हमें इसी तरीके से कंप्लीट कर लेनी है। अब ये पूरी सिलाई बना के फिर चौथी सिलाई दिखाते हैं। अब देखिए लास्ट की ये सिलाई, ये सिलाई जो हमारी है तीसरी, यहाँ कंप्लीट हो जाती है। अब हम चौथी सिलाई बनाएंगे और लास्ट सिलाई, चार चार सिलाई का डिजाइन है ये, चार चार सिलाई में रिपीट होता रहेगा। पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए इधर हमें जो फंदा जैसा दिखेगा वैसा ही बनाना है। जो हमने उधर सीधे बनाए, इधर दो फंदे ये उल्टे बनाने हैं, और उधर जो इधर का फंदा और इधर का हमने उल्टा बनाया था ना, वो हमें इधर सीधा बनाना है। तो इधर देखिए एक बार ध्यान से आप देख लें, जो दो फंदे हमने उधर बीच में सीधे बनाए हैं यहाँ उल्टे बनेंगे, और जो उल्टा है वो सीधा, और एक फंदा बीच में ये उल्टा। जो जैसा दिख रहा है हमें वैसे ही बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है पूरी सिलाई को। अब देखिए चौथी सिलाई भी हमारी इस तरीके से कंप्लीट हो जाती है। अब ये चार चार सिलाई रिपीट करनी होती है हमें, और इसमें दो सिलाई एक जैसी बनती हैं। जैसे पहले सिलाई में हमने पहला फंदा बनाया और चार फंदे, एक फंदा सीधा बनाया और चार फंदे उल्टे बनाए। फिर दूसरी सिलाई में सेम हमने वैसे ही बनाया, और तीसरी सिलाई में दो बीच के सीधे बनाए और एक फंदा इधर उल्टा और एक इधर। फिर वैसे ही अब हमें जैसे हमने पहली सिलाई बनाई थी वैसे ही एक बार आप और देख लें, फिर मैं आपको बताऊंगी कि कितने नंबर की सिलाई लगाई है और कितना ऊन लगेगा मफलर अगर आपको बनाना है। ये देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, एक फंदा उतारने के बाद ये चार फंदे हमें उल्टे बनाने हैं। ये देखिए, और पहला फंदा, ये जो सीधा फंदा है ये हमें नीचे से ही बनाना है। तो इस तरीके से जब हम बनाएंगे इसको चार चार सिलाई पर रिपीट करेंगे तो ये ऐसे बनेगा, एक जैसी दो दो सिलाई जैसे मैंने बताया बनेंगी। और इसमें मैंने आठ नंबर की देखिए सिलाई लगाई है।
और ये जो ऊन है वर्धमान की नॉर्मल ऊन है, इसको थोड़ा सा लूज सिलाई से बनाते हैं तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा आता है। देखिए फूला फूला सा बना हुआ आता है। और ये जो हम नीचे से बनाते हैं ना सीधी फली, ये क्लियर नज़र आती है इस तरीके से बनी हुई। और इसमें मैं बता देती हूँ कितने फंदे डाले हैं। देखिए इसमें हमने 41 फंदे डाले हैं मफलर में। इससे ज़्यादा कम आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जितनी भी आपको चौड़ाई या लंबाई रखनी है और जि, जि, जिस प्रोजेक्ट में आपको बनाना है उस हिसाब से आप रख सकते हैं। यहाँ साइड अगर आपको एक दो फंदा एक दो फंदे ज़्यादा रखने हैं ना तो मफलर में भी, तो हम जो ये सीधा फंदा बनाते हैं इसके बाद एक बीच में हम उल, उल्टा भी बना सकते हैं, साइड में एक एक फंदा एक्स्ट्रा ले सकते हैं अगर आपको दो चार फंदे और ज़्यादा बनाने हैं, नहीं तो फिर डिज़ाइन के हिसाब से पांच फंदे कम या ज़्यादा हमें करने होते हैं। तो देखिए आज की यही वीडियो है। और इसकी लंबाई, कई कमेंट होते हैं कि दीदी मफलर की लंबाई कितनी रखते हो आप। मैं हमेशा अपने जो muffler design डालती हूँ ना उनमें बताती हूँ कि मैं फोर सिक्सटी फाइव इंच से ऊपर ही रखती हूँ, क्योंकि गले में अच्छे से हम बांध लेते हैं मफलर को, तो सिक्सटी फाइव के ऊपर ही बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा बनता है। वैसे आप अपनी हाइट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं मफलर को, और चौड़ाई भी ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ये जैसे ढीली ढीली सी सिलाई से बनाते हैं ना तो ये फंदे इसमें आराम से बन जाते हैं फोर्टी टू फंदे में इतना चौड़ाई। तो देखिए कैसा लगा ये डिज़ाइन आप बताना कमेंट में लिखकर कैसा लगा, और कुछ भी पूछ सकते हैं आप कमेंट में लिखकर पूछ सकते हैं, मैं उसी तरीके से फिर आगे वीडियो ले आऊँगी और आपको बता दूँगी कि कैसे बनाना है। तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें दोस्तों।